हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपनी चैनल Cric11 Prediction में है। Guys, Bangladesh women's versus India women's के बीच में थर्ड टी ट्वेंटी I का मुकाबला खेला जाएगा, जो कि आज ही दोपहर साढ़े तीन बजे आप लोगों को अपने भारत टाइम अनुसार होता हुआ मुकाबला दिख जाएगा। नौ करोड़ की ग्रैंड लीग लगी हुई है। यहाँ पे आप लोगों को कौन सी टीम उतारनी है जो कि आप लोगों को बहुत अच्छी रैंक दिलवा सकती है, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, ए टू जेड सारी चीज़ें हम लोग वीडियो में फुल डिस्कस किया जाएगा। So without wasting your time चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले देखो रिसेंट फॉर्म की बात की जाए ना, तो इसी सीरीज़ की अगर मैं आपको बात बताऊं तो दो मैच हुए हैं जहां पे ऑलरेडी दोनों मैच इंडिया वुमेन्स ने ही विन किया है, और इंडिया वुमेन्स ही आप मान के चल सकते हो कि 90% चांसेस है कि इस मैच को भी विन करके सीरीज़ अपने नाम कर लेगी। वैसे पांच टी ट्वेंटी I मैचों की श्रृंखला खेली जाएगी, तो अगर ये मैच जीत लेती है तो सीरीज़ अपने नाम कर सकती है, और हाईली चांसेस है कि इंडिया वुमेन्स ही इस मैच को विन करे। और देखो सेम ग्राउंड है, सिलेट का ये ग्राउंड रहने वाले हैं, सारे मैच इसी सेम ग्राउंड पे खेले जाएंगे, जो कि बैलेंस्ड विकेट है। बाकी स्पिनर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखो बारिश के चांसेस दिखाई जा रहे हैं। अब एवरेज जो फर्स्ट इनिंग स्कोर है 120 रन है। देखो बारिश के चांसेस जैसे कि मैं बता रहा हूँ, पिछले मैच में भी डीएलएस मेथड लगा था जहाँ पे इंडिया वुमेन्स उन्नीस रन से आगे चल रही थी तो जीत घोषित करवा दिया गया था। अगर एवरेज स्कोर की बात की जाए तो देखो यहाँ पे इंडिया ने पहले बैट किया 145 बनाया, सेकंड मैच में बांग्लादेश वुमेन्स ने फर्स्ट बैट किया 119 बनाया, ठीक है। तो वही जो मैं बता रहा था 120 130 वाली ये ग्राउंड रहने वाली है। इंडिया वुमेन अगर फर्स्ट बैट करे तो ये स्कोर 150 भी बनता हुआ दिख सकता है, अदरवाइज मुझको नहीं लगता है कि बांग्लादेश वुमेन फर्स्ट बैट करेगी तो 110 120 से ज़्यादा बनेगा, ठीक है। होने को देखो क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन लॉजिकल चीज़ें आपको मालूम है, मैं सब चीज़ें बताता हूँ। अब देखो 11 विकेट टोटल गिरे हैं पिछले पाँच मैचों पे इस ग्राउंड पे, जहाँ पे तीन विकेट इस पेसर्स ने और आठ विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। तो जो स्पिन बॉलर होंगे ना वो यहाँ पे पेसर के कंपेयर में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। देखिए बात करते हैं इंडिया वुमेन के सबसे पहले possible playing eleven with recent form, तो स्मृति मंधाना के साथ शेफाली वर्मा ओपन करेंगे। मंधाना यार वर्ल्ड क्लास बैट्समैन है, लेकिन दोनों मैच में फ्लॉप हुई है। पिछले मैच में फ्लॉप नहीं कहूँगा, पाँच not out पे ही थी क्योंकि बारिश की वजह से मैच को यहाँ पे घोषित करवाया गया था जीत। फिर भी देखो जिस लेवल के खिलाड़ी है, लोग अगर कैप्टन वाइस कैप्टन बना के लाए होंगे तो पाँच रन का कितना पॉइंट मिल जाएगा, दस से पंद्रह पॉइंट मिला होगा। तो उस लेवल से देखोगे तो as a fantasy point of view से देखोगे तो टोटली फ्लॉप थी। अदरवाइज आप कहोगे कि इन्होंने ठीक परफॉर्मेंस किया था पिछले मैच में। और शेफाली वर्मा को तो खैर खाता ही नहीं खुला था। अब देखो दियान हेमंता पिछले मैच में खेली थी क्योंकि यासिका भाटिया बेंच पे गई थी, हेमंता खेली थी, वन डाउन खेली थी, इकतालीस not out not out का इन्होंने परफॉर्मेंस किया था। हरमनप्रीत कौर के तीस रन थे, ऋचा घोष के तेईस रन थे, संजीवन संजीवने के ग्यारह रन थे, दीप्ति शर्मा चार ओवर के बॉलिंग में दो विकेट निकाली थी, पूजा वास्टकर चार ओवर के बॉलिंग में एक विकेट निकाली थी, श्रेयंका पटेल चार ओवर के बॉलिंग में दो विकेट मिला था, रेणुका सिंह ठाकुर को कोई विकेट मिला नहीं था, चार ओवर की बॉलिंग इन्होंने की थी, ठीक है। राधा यादव ने चार ओवर की बॉलिंग की थी, तीन विकेट इनको मिला था। तो स्क्रीनशॉट ये चीज़ें आप लोग प्लीज़ ले लेना, इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अब देखो यहाँ पे जैसे कि हेमंता खेली थी ना, तो इनका रिकॉर्ड लिखा हुआ है। वुमेन्स टी ट्वेंटी I में ओवरऑल मात्र तेरह की औसत है, लेकिन पिछले मैच में इन्होंने परफॉर्मेंस अच्छा किया है। और ये सीरीज स्टार्ट होने से पहले के पाँच मैच में देखिएगा एक चौहत्तर रनों का स्कोर आया है और उसके बाद चार फ्लॉप पारियाँ देखने को मिल रही है। तो इसी प्रकार सारे खिलाड़ियों का लिखा हुआ है, आप जिसका चाहो देख सकते हो। दीप्ति शर्मा का बहुत अच्छा रिकॉर्ड देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप इसी प्रकार जिसका चाहो देख सकते हो। चलो बात करते हैं जो कि अपनी मेजबान टीम है बांग्लादेश वुमेन, और दिलेरा अख्तर के साथ मुर्शिदा खातून ओपन करेंगे। दिलेरा अख्तर दोनों मैच में फ्लॉप हुई है। मुर्शिदा खातून ने पिछले मैच में छियालीस का स्कोर किया था, जो कि बांग्लादेश वुमेन्स के तरफ से हाईएस्ट स्कोर था। वहीं शोभना मुश्तरी उन्नीस का स्कोर इन्होंने किया था। बाकी निगार सुल्तान के छः रन थे, विकेट कीपर, ये अच्छी खिलाड़ी हैं। फाहिमा खातून खाता नहीं खुला था और बॉलिंग इन्होंने की नहीं थी पिछले मैच में। सुल्ताना खातून की बात करते हैं तो एक ओवर की बॉलिंग की थी, चार रन बतौर बैट्समैन की थी। रितु मोनी के बीस रन थे। रेबिया खान ने भी कुछ खासा परफॉर्मेंस नहीं किया था और खेली थी, I think bowling वगैरह आए नहीं थे ज़्यादातर, आपको मालूम है बारिश हुई थी ना। बाकी नाहिदा अख्तर एक ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं मिला था, मारूफा अख्तर को भी विकेट नहीं मिला था और फारिशा तृष्णा को भी विकेट नहीं मिला था। एक एक ओवर की बॉलिंग ही कर पाई थी। शोरना अख्तर इनके तरफ से बेंच पे गई थी। अब इनके भी स्क्वाड में जितने खिलाड़ी हैं पूरा यहाँ पे रिसेंट डेटा ओवरऑल टी ट्वेंटी का स्टैट्स लिखा है, जो कि ऑलरेडी मैंने बताया हुआ भी है। सेम चीज़ें बता के वीडियो लंबी करने का कोई सेंस बनता नहीं है, आप चाहो तो सेम चीज़ यहाँ से देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अच्छा, हेड टू हेड में पंद्रह मैच खेले गए इंडिया वुमेन, भाई तेरह मैच जीत के बहुत आगे। तो मैं कह रहा हूँ ना नाइन्टी परसेंट चांसेज है। हाँ, एक फेवर है बांग्लादेश वुमेन्स के हित में कि होम ग्राउंड इन लोगों का रहने वाला है, अदरवाइज सारी चीज़ें इंडिया वुमेन्स के ही हित में दिख रही हैं। पिछले जो दो मैच खेले गए हैं यहाँ पे आप डेटा देख सकते हो कौन से खिलाड़ी ने क्या परफॉर्मेंस किया। सेम चीज़ है जो कि ऊपर मैंने रिसेंट फॉर्म में बताया हुआ है और उससे पहले के कुछ मैचेज हैं, आप चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। आ, बाकी पिच रिपोर्ट की बात करते हैं, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि बॉलिंग विकेट या फिर बैलेंस्ड विकेट दोनों में से एक मानना। अगर बांग्लादेश वुमेन की टीम फर्स्ट बैट करेगी तो 110 120, अदरवाइज इंडिया वुमेन खेलेगी तो 140 से 150 बनता हुआ दिख सकता है। और ज़्यादातर जो विकेट है वो आप लोगों को स्पिन बॉलर ही निकालेंगे। अब देखो वुमेन्स क्रिकेट में वैसे स्पिन बॉलर ही ज़्यादातर होते हैं, ठीक है। लास्ट दस टी ट्वेंटी I match इस ग्राउंड पर देखिएगा, और बांग्लादेश वुमेन्स की टीम 10 में से तीन मैच को विन किया। इंडिया वुमेन का जैसे लग रहा है होम ग्राउंड है, ग्यारह मैच खेल के नौ मैच को विन किया, ठीक है। स्कोरिंग पैटर्न एक बार देख लेना, पिछला मैच एक सौ उन्नीस बना था, उससे पहले कितने क्या स्कोर हुआ है यहाँ पे देखोगे। श्रीलंका वुमेन्स की टीम 122 बनाई है, इंडिया वुमेन्स की टीम पहला मैच था यहाँ पे 145 बनाई थी। नीचे आइए, हाँ यही कुछ तीन चार मैच खेले गए हैं, तो वही जो 120 130 उसी के इर्द गिर्द आप लोगों को स्कोर देखने को मिलेगा। स्पिनर देखोगे यार कितने आगे हैं, यहाँ पे तेरह विकेट, यहाँ पे छः विकेट, या यहाँ पे छः विकेट, यहाँ पे सात विकेट। स्पिनर्स आप लोगों को सेवेंटी परसेंट विकेट इन्हीं के खाते में जाते हुए दिख जाएगा। उम्मीद है दोस्तों जो भी चीज़ें मैंने आप लोगों को वीडियो से बताई, जितनी भी नॉलेज आप लोगों को मिला होगा, इंपॉर्टेंट नॉलेज मैंने दी है। अच्छा एक काम करना ना, telegram के चैनल पे आ जाना, जिसका कि लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से आप लोगों को Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। तो यहाँ पे आना, रियल चैनल है, आप लोग एक बार देख लेना। पहले तो ट्राई करना लिंक से आना, टॉस के बाद आप लोगों को स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग, हर प्रकार की टीम वगैरह यहाँ पे प्रोवाइड करा दी जाती है, तो यहाँ पे ज़रूर आइएगा। देखो विकेट कीपर ऑप्शन से बात करते हैं तो आप लोगों को बताता चलूँ, ऋचा घोष पाँच नंबर पे खेलेंगे, तो अगर इंडिया वुमेन फर्स्ट बैट करे तब आप इनको लेना, अदरवाइज निगार सुल्ताना को ले लो, किसी भी इनिंग में इनकी बैटिंग आने के अच्छे खासे चांसेस है। मैं दोनों को नहीं कहूँगा लेने को, बिकॉज बॉलिंग विकेट है तो एक ही आप विकेट कीपर लेके चलिए। हाँ ये हो सकता है ना कि अगर बांग्लादेश वुमेन्स की टीम ऑल आउट की स्थिति पे आए या आठ नौ विकेट गिरे और मान लो इन ये कैचिंग करती हैं, स्टंपिंग करती हैं, तो वहाँ से अच्छे खासे पॉइंट दे देंगे, लेकिन बैटिंग से चांसेस कम है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। बैटिंग सेक्शन से वर्मा को लूँगा, मंधना को लूँगा, हेमांता को मैं अपने टीम में ज़रूर ट्राई करूँगा, ठीक है। कौर देखो छठी विकल्प के तौर पे खेलेंगी, वर्मा सातवीं विकल्प के तौर पे खेलेंगी बतौर बॉलर, ठीक है। मुर्शिदा खातून टीम में जगह नहीं बना रही है, दुनिया ले जा रही है, मुझे उससे मतलब नहीं है, मेरे टीम में जगह नहीं बना पा रही हैं। ऑलराउंडर में दीप्ति शर्मा, पूजा वास्टाकर को टीम में मैंने ट्राई किया है। फाहिमा खातून आप चाहो तो ले भी सकते हो, ड्रॉप भी कर सकते हो, आपके ऊपर डिसीजन है, फिलहाल मैं लेके चल रहा हूँ। बॉलिंग से देखो इंडिया के ही बॉलर को मैं फेवर करूंगा, जो मुझे लगता है चार चार ओवर अपने कोटे के कंप्लीट करेंगे। बाकी बांग्लादेश के तरफ से नाहिदा अख्तर को मैंने टीम में ट्राई किया है। राबिया खान का विकल्प है, आप चाहो तो इनके साथ जा सकते हो, मारूफा अख्तर के साथ भी जा सकते हो। मैं नाहिदा अख्तर को ले जा रहा हूं क्योंकि वीडियो में देख लेना एक बार, रिकॉर्ड इनका ओवरऑल टी ट्वेंटी में बहुत अच्छा है, विकेट टेकर बॉलर हैं। फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहां पे आप इंडिया के किसी भी बॉलर को अपना कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। फिलहाल देखो मेरी कैप्टन शेफाली वर्मा है, वाइस कैप्टनसी के तौर पे मैं दीप्ति शर्मा के साथ जा रहा हूं, आप मंधना के साथ भी जा सकते हो, ठीक है। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है और वीडियो देख के आना, उसके बाद अच्छे से टीम समझ लेना। सिर्फ यहाँ पे आप लोग देख के कॉपी पेस्ट मत करना, नहीं चीज़ें समझ पाओगे तो फिर लॉस हो सकता है, तो चीज़ें समझ लेना। बाकी telegram पे जैसे मैंने कहा आप आ जाना, जो भी टॉस के बाद की अपडेट होगी यहीं पे मिल पाएगी। कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।